With AJAY SIR class में आज हम हिस्ट्री का नया वीडियो लेके आए हैं और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे channel target with AJAY sir को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों में इसका लिंक शेयर कर दें। और अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लें। ठीक है, आज का टॉपिक होगा प्रांतीय चुनाव और मंत्री मंत्रिमंडल का गठन उन्नीस सौ सैंतीस का, कांग्रेस का त्रिपुरी संकट उन्नीस सौ उनतालीस का और देसी रियासतें। यहाँ से आज प्रश्नों को हम देखेंगे। प्रश्नों की संख्या रोज की तरह ट्वेंटी होगी। ठीक है, चलते हैं बिना देर के पहले प्रश्न की ओर। उन्नीस सौ सैंतीस में संपन्न विधानसभा चुनाव में इंडियन नेशनल कांग्रेस को निम्न में से किस प्रांत में पूर्ण बहुमत नहीं मिला था? ऑप्शन ए मध्य प्रांत में, ऑप्शन बी बिहार में, ऑप्शन सी पंजाब में, ऑप्शन डी मद्रास में। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पंजाब में। ठीक है, पंजाब में इसको पूर्ण बहुमत नहीं मिला था। बाकी मध्य प्रांत, बिहार और मद्रास राज्यों में इनको मिला था पूर्ण बहुमत। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? ऑप्शन ए 1935 का अधिनियम, ऑप्शन बी 1932 का अधिनियम, ऑप्शन सी 1936 का अधिनियम, ऑप्शन डी 1947 का अधिनियम। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 1935 का अधिनियम। ठीक है, वर्ष 1935 में भारत शासन अधिनियम 1935 के आधार पर उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय विधानमंडलों का चुनाव संपन्न हुआ था। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में से किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं किया? ऑप्शन ए मद्रास में, ऑप्शन बी बिहार में, ऑप्शन सी उड़ीसा में, ऑप्शन डी बंगाल में। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बंगाल में। ठीक है, 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में से बंगाल में पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं किया था कांग्रेस ने। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त राज्यों की संख्या कितनी थी? बहुमत प्राप्त ये प्रांत होंगे। ठीक है, यहाँ पे प्रश्न हो गया है, ये प्रांत होंगे। बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पांच, ऑप्शन डी आपका छह। तुरंत आंसर करें इसका। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पांच। ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय विधानमंडलों के चुनाव में कांग्रेस ने पांच राज्यों में पूर्ण बहुमत प्राप्त की। पांच राज्य कौन कौन से हैं? मद्रास, बिहार, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत और आपका उड़ीसा। ये पाँच राज्यों में इसने पूर्ण बहुमत प्राप्त किया और इसने छह राज्यों में सरकार बनाई थी। पाँच में पूर्ण बहुमत प्राप्त करके छह राज्यों में इसने सरकार बनाई थी, क्योंकि इसने बंबई में बंबई में छियासी में एक सौ एक सौ पचहत्तर में से छियासी सीटें जीती थी, जो बहुत ही करीब था बहुमत के, ठीक है, बहुमत के बहुत ही करीब था, छियासी सीटें इसने जीती थी। अगर और दो सीट होता तो पूर्ण बहुमत बंबई में भी इसको प्राप्त हो गया होता, तो इसलिए यहाँ भी इसने सरकार बना ली थी गठबंधन से। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से किस एक प्रदेश में 1935 के अधिनियम के अंतर्गत कांग्रेस की मंत्री परिषद का गठन नहीं हुआ था? ऑप्शन ए बिहार में, ऑप्शन बी मद्रास में, ऑप्शन सी उड़ीसा में, ऑप्शन डी पंजाब में। बहुत ही आसान प्रश्न, ऊपर इसका आंसर बताया मैंने। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पंजाब में। ठीक है, अभी हमने ऊपर बताया था कि पंजाब में सरकार नहीं बना था कांग्रेस का। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जब सरकार ही नहीं बनेगा तो मंत्रिपरिषद भी नहीं बनेगी। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कितने प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल बना था? ऑप्शन ए ग्यारह, option B nine, option C six, option D three. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। अभी हमने ऊपर बताया था कि पाँच प्रांतों में सरकार इसने बनाई थी जहां पे पूर्ण बहुमत मिला था, और छठा प्रांत बंबई था जो पूर्ण बहुमत के बहुत करीब था, ठीक है, वहां भी इसने सरकार अपनी बनाई थी। तो टोटल हो गया सिक्स, ठीक है, छह राज्यों में इसने, छह प्रांतों में इसने सरकार गठित करी थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 1935 के अधिनियम के उपरांत 1937 में हुए चुनाव में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल था। ऑप्शन ए 20 माह, ऑप्शन बी 22 माह, ऑप्शन सी 24 माह, ऑप्शन डी 28 माह। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 28 माह। ठीक है, वर्ष 1935 का अधिनियम के उपरांत वर्ष 1935 में हुए चुनाव में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल 28 माह का था। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और ये द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ होने के बाद से सभी मंत्रिमंडलों ने इस्तीफा दे दिया था। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस में शुरू हुआ, ये तो आपको पता ही होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतालीस में, ऑप्शन बी 1942 में, ऑप्शन सी 1946 में, ऑप्शन डी 1947 में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतालीस में, ठीक है, द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों की स्वीकृति के बगैर ब्रिटेन द्वारा भारत को शामिल किए जाने के विरोध में 22 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को सभी कांग्रेसी मंत्रिमंडलों ने त्याग पत्र दे दिया। ठीक है, कांग्रेसी मंत्रिमंडलों के त्याग पत्र देने की खुशी में जिन्ना द्वारा भारत के सभी मुसलमानों से 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस के दिन मुक्ति दिवस मनाने का आह्वान किया था। कब मनाया गया? तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडलों में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? ऑप्शन ए गोविंद बल्लभ पंत को, ऑप्शन बी रफी अहमद किदवई को, ऑप्शन सी कैलाशनाथ काटजू को, ऑप्शन डी मोहम्मद मोहम्मद इब्राहिम को। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी रफी अहमद किदवई को। ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में संपन्न प्रांतीय विधानसभा चुनाव में यूपी यानी कि संयुक्त प्रांत के कुल 228 में से 228 में से 134 स्थानों पर कांग्रेस को सफलता मिली। संयुक्त प्रांत में कांग्रेस ने अकेले ही सरकार बनाई। इस सरकार में प्रधानमंत्री गोविंद बल्लभ पंत और कानून एवं न्याय मंत्री कैलाशनाथ काटजू थे, जबकि वित्त विभाग रफी अहमद किदवई को सौंपा गया था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कांग्रेस प्रशासित प्रदेशों में मुस्लिमों की शिकायतों से संबंधित रिपोर्टों पर विचार कीजिए। फर्स्ट है Pirpur report, second Sharif report और three Muslim sufferings under Congress rule. ठीक है, नीचे दिए गए किटों से रिपोर्टों के सही काला कालानुक्रम का चयन कीजिए। सबसे पहले और सबसे बाद आपको इसमें चयन करना है और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। ये क्रम बिल्कुल सही है। सबसे पहले पीरपुर रिपोर्ट, सेकंड नंबर पे शरीफ रिपोर्ट और थर्ड नंबर पे Muslim sufferings under Congress rule, इस पर विचार किया गया था। ठीक है, ये आया था आपका पीरपुर रिपोर्ट आया था 1938 में, शरीफ रिपोर्ट आया था उन्नीस सौ उनतालीस में, मार्च मार्च उन्नीस सौ उनतालीस में, और आपका Muslim suffering under Congress rule आया था दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस में। ठीक है, तो ये क्रम याद रखिएगा, ये कई बार पूछा गया प्रश्न है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
हरिपुरा जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुआ, वह निम्नांकित राज्य में स्थित है। ऑप्शन ए गुजरात में, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन सी महाराष्ट्र में, ऑप्शन डी राजस्थान में। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गुजरात में। ठीक है, गुजरात में हरिपुरा स्थित है, जहां पे सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में कांग्रेस का उन्नीस सौ अड़तीस का अधिवेशन संपन्न हुआ था। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी सम्मेलन में वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। यह त्रिपुरी कहाँ है? ऑप्शन ए कलकत्ता में, ऑप्शन बी पुणे में, ऑप्शन सी जबलपुर में, ऑप्शन डी अहमदाबाद में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी जबलपुर में। ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी सम्मेलन में अध्यक्ष पद हेतु चुनाव में सुभाष चंद्र बोस गांधी जी समर्थ गांधी जी समर्थित पट्टाभी सीतारमैया से तेरह सौ सतहत्तर मतों के मुकाबले पंद्रह सौ अस्सी मतों से जीत गए। ठीक है, तेरह सौ सतहत्तर मिला था आपके पट्टाभी सीतारमैया को, जिनको गांधी जी ने खड़ा किया था, उनका समर्थन प्राप्त था। और सुभाष चंद्र बोस को मिल गया 1580 वोट और यह जीत गए थे। और ये स्थित है कहाँ पे? जबलपुर में। ठीक है, एमपी मध्य प्रदेश जबलपुर में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के पश्चात सुभाष चंद्र बोस और दक्षिणपंथी का समस्त झगड़ा किस प्रश्न पर केंद्रित हो गया? ऑप्शन ए कांग्रेस कार्यकारिणी समिति का गठन, ऑप्शन बी देशी राज्यों के प्रति नीति, ऑप्शन सी केंद्र सरकार के प्रति रुख, ऑप्शन डी कांग्रेस समाजवादी दल के सदस्यों की दोहरी सदस्यता। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कांग्रेस कार्यकारिणी समिति का गठन। ठीक है, कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के पश्चात सुभाष चंद्र बोस और कांग्रेस के दक्षिणपंथी नेताओं का झगड़ा कांग्रेस के कार्यकारिणी समिति के गठन के प्रश्न पर केंद्रित हो गया। ठीक है, गोविंद बल्लभ पंत द्वारा प्रस्ताव प्रस्तुत कर सुभाष चंद्र बोस से कहा गया कि वो गांधी जी के इच्छा के अनुसार अपनी कार्य समिति बनाए, परंतु गांधी जी ने इसके लिए इनकार कर दिया। ठीक है, और जो गांधी जी ने सुझाव सुझाए थे वो हो नहीं पाया था, तो ये विवाद का महत्वपूर्ण कारण था। ठीक है, और गांधी जी ने अपना विचार देने से मना कर दिया था बाद में। ठीक है, और इसके बाद से इनको सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया और इसके बाद से राजेंद्र प्रसाद त्रिपुरी, त्रिपुरी अधिवेशन के अध्यक्ष भी चुन लिए गए थे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
किस भारतीय राष्ट्रवादी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन के बीच युद्ध को ऐसे ईश्वर प्रदत्त अवसर के रूप में देखा जिसमें भारतीय, भारतीयों को उस स्थिति का अपने हित में लाभ उठाने का मौका मिलता? Option A C Rajagopalachari, option B M A Jinnah, option C Subhash Chandra Bose, option D Jawaharlal Nehru. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस। जब द्वितीय विश्व युद्ध के बादल यूरोप में मंडरा रहे थे तब सुभाष चंद्र बोस ने समय का लाभ उठाना चाहा और ब्रिटेन तथा जर्मनी के युद्ध का लाभ उठाकर एक प्रहार करके भारत की स्वाधीनता चाही। उनका विश्वास आयरलैंड की इस पुरानी कहावत पर था कि इंग्लैंड की आवश्यकता आयरलैंड के लिए अवसर है, ठीक है। अतः उन्होंने गांधी जी तथा अन्य कांग्रेसी नेताओं को इस नीति पर लाना चाहा कि भारत की स्वतंत्रता के लिए इंग्लैंड के दुश्मनों की सहायता ली जाए, क्योंकि कहा जाता है कि दुश्मन, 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 दुश्मन का दोस्त होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य था ऑप्शन ए भारतीय सेना का आधुनिकीकरण करना, ऑप्शन बी भारतीय कृषि का आधुनिकीकरण करना, ऑप्शन सी राष्ट्रीय समाचार पत्रों पर सेंसर लागू करना, ऑप्शन डी भारत सरकार तथा देशी राज्यों के मध्य संबंधों को सुधारना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी भारत सरकार तथा राज्यों के मध्य संबंधों को सुधारना, ठीक है। बटलर समिति का गठन 1927 में किया गया था। इसे भारतीय रियासत समिति भी कहते हैं, इसे भारतीय रियासत समिति भी कहते हैं। रियासत समिति याद रखिएगा। बटलर समिति को रियासत समिति के उपनाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसका उद्देश्य भारत सरकार तथा भारतीय रियासतों के बीच संबंधों की जांच करना तथा ब्रिटिश भारत और भारतीय रियासतों के बीच आर्थिक एवं वित्तीय संबंधों को सुधारने हेतु सिफारिश करना था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। All India state people Congress का गठन कब हुआ? ऑप्शन ए 1924 में, ऑप्शन बी 1926 में, ऑप्शन सी 1927 में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनतालीस में। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 1927 में, ठीक है। दिसंबर 1927 में अखिल भारतीय राज्य जन कांग्रेस, all India state people Congress का आयोजन किया गया। इसमें विभिन्न रियासतों से आए 700 से अधिक राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। बलवंत राम मेहता, मणिलाल कोठारी और जी आर अभयंकर ने इस आयोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ उनतालीस में Bharat Praja Mandal all India state people Congress के अध्यक्ष थे? Option A Jayaprakash Narayan, option B Jawaharlal Nehru, option C Sheikh D Sardar Vallabh Sardar Vallabh Patel. तुरंत आंसर करें आप लोग इसका, आंसर करें तुरंत आप लोग। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, ब्रिटिश भारत तथा रजवाड़े के राजनीतिक संघर्षों के साझे राष्ट्रीय लक्ष्यों के सामने रखने के लिए जवाहरलाल नेहरू को वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में भारत प्रजामंडल यानी कि all India state people conference का अध्यक्ष चुना गया। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारतीय संघ में रजवाड़ों का विलय आधिकारिक किस सन में हुआ? भारतीय संघ में रजवाड़ों का विलय आधिकारिक रूप से किस सन में हुआ? ऑप्शन ए 1948, ऑप्शन बी 1947, ऑप्शन सी 1950, option D 1961। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, सबका राइट आंसर आएगा उन्नीस सौ सैंतालीस। ठीक है, भारतीय संघ में अधिकांश रजवाड़ों का विलय उन्नीस सौ सैंतालीस में आधिकारिक रूप से किया गया। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अन्य रजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों ने भारत में शामिल होना विलंबित किया? Option A Junagadh Mysore Jammu Kashmir, option B Junagadh Hyderabad Jammu Kashmir, option C Udaipur Kapurthala Jammu और कश्मीर, ऑप्शन डी हैदराबाद उदयपुर ट्रावनकोर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जूनागढ़ हैदराबाद और जम्मू कश्मीर। इन तीनों ने मना कर दिया था शामिल होने से, हालांकि 1948 तक इन्हें भी भारत में शामिल कर लिया गया। ठीक है, चलते हैं आखिरी प्रश्न की ओर। भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी? स्वतंत्र एवं संयुक्त रूप से अस्तित्व के लिए एक योजना किसने सामने रखी? ऑप्शन ए पंजाब राज्य ने, ऑप्शन बी असम ने, ऑप्शन सी बंगाल ने, ऑप्शन डी बिहार ने। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पंजाब ने। भारत विभाजन के दौरान पंजाब राज्य ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व की योजना प्रस्तुत की, किंतु सरदार पटेल के प्रयासों से उसके मंसूबे पर पानी फिर गया। ठीक है, पूर्वी पंजाब, पटियाला तथा पहाड़ी राज्यों का एक संघ बनाया गया जिसे पेप्सू पेप सॉरी पेप्सू पेप्सू कहा गया था और इन्होंने ही डिमांड करी थी स्वतंत्र राज्य की। ठीक है, ये आपके बीस प्रश्न थे और आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे channel target with AJAY sir को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दें। और कल का टॉपिक होगा द्वितीय विश्व युद्ध और स्वतंत्र पाकिस्तान की मांग। ठीक है, ये दो टॉपिक से कल प्रश्न उठाए जाएंगे, द्वितीय विश्व युद्ध और भी एक टॉपिक होगा इसमें, ठीक है, और दो टॉपिक और, व्यक्तिगत सत्याग्रह और क्रिप्स मिशन, ये चार टॉपिक हैं जहां से कल प्रश्न उठाए जाने हैं। क्रिप्स मिशन, व्यक्तिगत सत्याग्रह, स्वतंत्र पाकिस्तान की मांग और द्वितीय विश्व युद्ध। ठीक है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं pdf के लिए और double nine one zero four seven one six one five पर आप क्वेरी के लिए फ़ोन कर सकते हैं। Thank you so much, have a good day.